नमस्कार dosto, आज के video का टॉपिक है cause of fuse blown voltage और current. दोस्तों फ्यूज जो कभी उड़ता है हमारे इंडस्ट्री में या फिर घर में, तो voltage की वजह से उड़ता है कि करंट की वजह से उड़ता है। दोस्तों ऑफिशियली आप बोलेंगे करंट की वजह से उड़ता है, लेकिन दोस्तों यहीं पर आप गलती कर देते हैं। अगर आप इंटरव्यू में इसका जवाब देंगे तो दोस्तों इंटरव्यूअर पूछेगा आपकी कि कैसे fuse fuse करंट की वजह से उड़ता है, इसको डिफाइन कीजिए। ठीक है दोस्तों, मैं आज आपको प्रैक्टिकल बताऊंगा कि फ्यूज हमेशा voltage का भी रोल होता है और करंट का भी रोल होता है। ठीक है दोस्तों, फ्यूज कभी भी जब उड़ेगा तो उसमें दोस्तों दोनों चीज़ें डिपेंड करते हैं, voltage और current. दोस्तों कैसे, आइए समझ लेते हैं बगैर टाइम वेस्ट किए। तो सबसे पहले देख लीजिए कि फ्यूज उड़ने के क्या क्या रीजन होते हैं। दोस्तों ऑफिशियली इसके तीन रीजन होते हैं फ्यूज उड़ने के। पहला दोस्तों जो होता है short circuit होता है, और दूसरा जो होता है अर्थ फॉल्ट होता है, और तीसरा होता है दोस्तों over current की वजह से। short circuit दोस्तों आप समझ रहे होंगे, short circuit में अगर फेस और न्यूट्रल या फिर फेस टू फेस अगर कहीं पर आपस में लड़ जाएंगे तो फ्यूज हमारा उड़ जाएगा। अर्थ फॉल्ट में अगर कहीं भी हमारा जो उपकरण जिसमें फ्यूज लगा हुआ है उसके सीरीज में लगा हुआ है, दोस्तों फ्यूज हमेशा जब भी कभी भी लगता है वो सीरीज में लगता है। सपोज मान लीजिए कि यह आपका फ्यूज है और फेस यहाँ से आ रहा है, तो यह फ्यूज के यहाँ नीचे से आएगा, मतलब फेस पहले इसमें आएगा, फिर इसके अंदर एक फ्यूज लगा होता है, जिस प्रकार का फ्यूज लगा हो, ग्लास फ्यूज लगा हो या फिर एच जी या फिर H R C, H B C, किसी भी प्रकार का अगर फ्यूज लगा है तो वो ऐसे ही कनेक्शन होते हैं उसको। दोस्तों फेस यहाँ से आएगा, इसके बाद फेस इसके अंदर से होकर के फिर यहाँ से आएगा, फिर इसके बाद उपकरण से हमारा जुड़ जाएगा और जो न्यूट्रल होगा हमारा वो डायरेक्ट हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, ये अर्थ फॉल्ट की वजह से भी होता है। मान लीजिए कि आपके उपकरण में किसी कारणवश कोई मोटर है, उसका अर्थ जो बाइंडिंग है वो अर्थ हो गया है, या किसी प्रकार से अगर उसमें लीकेज करंट आ रहा है, अर्थ हो रहा है, तब भी ये फ्यूज उड़ जाएगा। सपोज मान लीजिए कि जो आपका फ्यूज है वो दस एम्पियर का है और अगर इसमें ग्यारह से बारह एम्पियर अगर फ्यूज फ्लो होगा, करंट फ्लो होने लगेगा तो हमारा फ्यूज उड़ जाएगा। तीसरा दोस्तों आपको पता ही है over current की वजह से होता है कि जैसे कि मैंने आपको यहाँ बताया कि अगर फ्यूज हमारा दस एम्पियर का है तो अगर उसमें ग्यारह से बारह एम्पियर फ्लो होने लगेगा तो तुरंत हमारा फ्यूज उड़ जाएगा। जो भी हमारे उसके सीरीज में मोटर लगा हुआ है या फिर किसी प्रकार का उपकरण लगा हुआ है वो उपकरण हमारा सेफ हो जाएगा। फ्यूज हमको over current, short circuit और अर्थ फॉल्ट से हमको प्रोटेक्शन देगा। हमारा जो भी उपकरण उसके साथ में लगा होगा वो बच जाएगा, किसी प्रकार की प्रॉब्लम नहीं आएगी। अब दोस्तों ये समझ लेते हैं कि fuse voltage की वजह से उड़ता है कि करंट की वजह से उड़ता है। ठीक है दोस्तों, मान लीजिए कि आपकी ग्यारह के वी की लाइन है, ठीक है, ग्यारह के वी की लाइन है जो उसमें ट्रांसफार्मर, मान लीजिए कि यहाँ पर एक ट्रांसफार्मर लगा हुआ है और यहाँ पर आपका चार सौ चालीस वोल्ट निकल रहा है। अब अगर यहाँ पर अगर आप वोल्टेज, तो आपको पता ही है कि ग्यारह के वी आ रहा है, यानी कि ग्यारह हज़ार वोल्ट यहाँ पर आ रहा है। अब अगर यहाँ पर आपने देखा होगा कि जो ट्रांसफार्मर और यहाँ से ये मेन सप्लाई आ रही है, जहाँ पे ये ट्रांसफार्मर के डिश लगे हुए हैं, यहाँ पर जो फ्यूज लगा होता है ये बहुत पतले वायर का लगा होता है, जबकि यहाँ पर voltage बहुत ज़्यादा है। ठीक है दोस्तों, आप सोचेंगे कि voltage तो बहुत ज़्यादा है तो यहाँ पर फ्यूज जो है कई हज़ारों एम्पियर का लगा होगा। लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं होता है, वोल्टेज जितना ज़्यादा ज़्यादा होता चला जाएगा करंट उतना ही कम होता चला जाएगा। मान लीजिए कि यहाँ पर वोल्टेज है मान लीजिए ग्यारह हज़ार, तो आपको अगर आप इसको में चेक करेंगे तो आपको यहाँ पर करंट बहुत ज़्यादा मिलेगा, तो आपको आठ से दस एम्पियर करंट ही आपको मिलेगा, इससे ज़्यादा नहीं मिलेगा। दोस्तों ये तो आपने पढ़ा ही होगा, मैं इसके पहले भी वीडियो कई वीडियो बनाया हूँ, उस पर आपने देखा ही होगा कि वोल्टेज बढ़ने पर करंट कम हो जाता है। दोस्तों इसके अलग अलग फैक्टर होते हैं, वोल्टेज बढ़ने पर करंट भी बढ़ता है, वोल्टेज बढ़ने पर करंट भी कम होता है। दोस्तों दोनों चीज़ें हैं, अगर वोल्टेज बढ़ेगा तो करंट भी बढ़ेगा और अगर वोल्टेज कम होगा, वोल्टेज बढ़ेगा तो करंट कम होगा। दोस्तों इसके दोनों कंडीशन होती हैं। अगर हम प्रैक्टिकल लाइफ में देखेंगे तो वोल्टेज के बढ़ने पर करंट कम होगा, और अगर ohm's law के अनुसार देखेंगे तो वोल्टेज के बढ़ने पर करंट भी हमारा बढ़ेगा। अब दोस्तों आइए देखते हैं टॉपिक पे। अब आप यहाँ पर इलेवन के वी आ रहा है, तो यहाँ पर इलेवन के वी का अगर सप्लाई दे रहे हैं तो ट्रांसफार्मर के बीच में इलेवन के वी के बीच में जो सप्लाई है उसमें एक पतले पतले वायर के फ्यूज लगे होते हैं जिसे एच जी fuse बोलते हैं। अब अगर यहाँ पर दोस्तों आप सोच लेंगे कि वोल्टेज तो बहुत ज़्यादा है बट यहाँ पर फ्यूज भी उतने ही ज़्यादा एम्पियर का लगा होगा, मान लीजिए कि कई हज़ारों कई लाखों एम्पियर का फ्यूज लगा होगा, लेकिन ऐसा नहीं होता है, वोल्टेज के बढ़ने पर करंट कम होता है। दोस्तों अब मान लीजिए कि जो हमारा जो मोटर में फ्यूज लगा हुआ मान लीजिए दस एम्पियर का है, तो हम चाहें तो यही फ्यूज यहाँ पर भी लगा सकते हैं, काम तो कर ही जाएगा, क्योंकि आप सबको पता है, आप जब भी इंटरव्यू देने जाते हैं तो आप यही कहते हैं कि वोल्टेज के फ्यूज जो उड़ता है हमारा वो करंट की वजह से उड़ता है। जब करंट किसी भी सर्किट में ज़्यादा होने लगेगा तो हमारा फ्यूज उड़ जाएगा। तो ठीक है दोस्तों, हम यहाँ अगर हम ये मोटर वाला फ्यूज अगर हम यहाँ पर लगा दें, क्योंकि यहाँ पर भी दस एम्पियर का ही करंट फ्लो हो रहा है और मोटर में भी दस एम्पियर का करंट फ्लो हो रहा है, दोस्तों ये फ्यूज तो यहाँ पर लग जाएगा कि नहीं लग पाएगा, आप मुझे कमेंट करके बताइएगा। वैसे मैं आपको इसके बारे में पूरा बता रहा हूँ, बाकी आप बताइएगा इसका क्या मतलब होता है। तो दोस्तों ऐसा नहीं होता है, फ्यूज अगर मोटर का फ्यूज हम यहाँ पर नहीं लगा सकते हैं, इसके लिए एक दोस्तों एक कंडीशन होता है। जब भी आप फ्यूज मान लीजिए कि आपके पैनल में आपके पैनल में मान लीजिए चार सौ पंद्रह वोल्ट का पैनल है, उसमें चार सौ पंद्रह वोल्ट सप्लाई आ रही है, उसके द्वारा एक मोटर कनेक्ट है, उस मोटर में मान लीजिए दस एम्पियर का फ्यूज लगा हुआ है इसके प्रोटेक्शन के लिए। तो जो फ्यूज हमारा है उस फ्यूज की रेटिंग दोस्तों आप खाली यही पढ़ते हैं कि दस एम्पियर का फ्यूज है, पूरा डिटेल आप नहीं पढ़ते हैं। अगर आप इंटरव्यू में अगर आप ये जवाब दे देंगे कि फ्यूज हमारा करंट की वजह से उठता है तो दोस्तों आप गलत हो जाएगा। फ्यूज जो है वोल्टेज का भी रोल होता है, क्योंकि जो हमारा फ्यूज होता है उसमें वोल्टेज ऐसे लिखा होता है चार सौ पंद्रह गुणे दस एम्पियर, यानी कि ये चार सौ पंद्रह वोल्ट पर वर्क करेगा, ना कि ये ग्यारह हज़ार या फिर उस पर वर्क करेगा। जो हमारा ट्रांसफार्मर का जो फ्यूज होता है उस पर दोस्तों इलेवन के वी गुणे दस लिखा होता है, यानी कि अगर इसका हम गुणा करेंगे तो ये दोस्तों एक लाख दस हज़ार वोल्ट पर यह वर्क कर रहा है। अगर इसको हम दो अगर मान लीजिए दो सौ बीस वोल्ट का फ्यूज है तो दो सौ बीस गुणे दस करेंगे दस करेंगे तो दोस्तों ये दो सौ बीस और ये एक जीरो और, यानी कि बाईस सौ वोल्ट पर ये वर्क कर रहा है। दोस्तों आप जब भी फ्यूज चेंज करें, अगर मान लीजिए कि आपकी जो मोटर है मोटर है वो थ्री फेस का है, वो चार सौ पंद्रह गुणे दस वोल्ट दस एम्पेयर का लगा हुआ है। अब अगर आपने यहाँ पे पढ़ा नहीं, आपने सीधे खाली पढ़ा दस एम्पेयर का फ्यूज है, तो वहाँ पर आपका फ्यूज तुरंत उड़ जाएगा, क्योंकि यहाँ पर वोल्टेज का भी रोल हो रहा है। ये चार सौ पंद्रह वोल्ट पर वर्क कर रहा है, ना कि ये दो सौ बीस वोल्ट पर वर्क कर रहा है। आप जब भी फ्यूज देखें तो उस पर आप पूरा पढ़ लें कि वो दो सौ बीस वोल्ट उसमें लिखा हुआ है दस एम्पियर की चार सौ पंद्रह वोल्ट गुणे दस एम्पियर लिखा हुआ है, या फिर ग्यारह के बी गुणे दस एम्पियर लिखा हुआ है। जितने वोल्ट पर वो दस एम्पियर का करंट फ्लो करेगा दोस्तों वो इसी हिसाब से होता है, इस पर ज़्यादा नहीं होता है। तो दोस्तों आप ये समझ लीजिए कि वोल्टेज के बढ़ने पर करंट कम होता है, लेकिन फ्यूज जो है वो वोल्टेज पर भी डिपेंड करता है और करंट पर भी डिपेंड करता है। ये दोस्तों आप इंटरव्यू में अगर आप ये बताते हैं तो आपका इंप्रेशन बहुत अच्छा हो जाएगा।